नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम छठी कक्षा संस्कृत के दूसरे पाठ शब्द परिचय दो, इस पाठ के NCERT के प्रश्नोत्तर करने वाले हैं। पाठ में आपको आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के विषय में बताया गया है। आकारांत जो कि आ की मात्रा पर खत्म होते हो, ऐसे स्त्रीलिंग शब्द। आपको वचन बताए गए हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में किस तरीके से शब्द रूप बदलते हैं आपके, सेंटेंस कैसे फॉर्म करने हैं आपको। तो उम्मीद है प्रीवियस जो वीडियो है हमारी पिछली वीडियो वो आप सभी ने देख ली होगी। जो दो तीन चीज़ें इसमें नोट करने वाली हैं, आपके जो रूल्स हैं, नियम हैं, वो आप सभी को समझ में आ गए होंगे। अब हम बात करते हैं प्रश्नोत्तर की। चलिए शुरू करते हैं। अभ्यास, उच्चारणम कुरुत, इनका उच्चारण करो, मतलब इन शब्दों को आपको बोलना है। जितने भी शब्द है देखिए सभी आकारांत स्त्रीलिंग के शब्द है, स्त्रीलिंग शब्द है सभी और आ की मात्रा पर खत्म हो रहे हैं। छात्रा मतलब पढ़ने वाले जो होते हैं विद्यार्थी, लता प्रयोगशाला बोलते हैं लैब को, लेबोरेटरी, लेखिका पेंसिल को कहते हैं, शिक्षिका टीचर, पेटिका बॉक्स को बोलते हैं, माला सेविका किसी की सेवा जो करते हैं, नौका बोट को कहते हैं, छुरिका चाकू को कहा जाता है, कलिका कली, गायिका सिंगर। ओके, तो ये कुछ शब्द है आपके जो आपको आकारांत स्त्रीलिंग में पता होने चाहिए। सूचिका, आपने पिछले उसमें एक शब्द पढ़ा था सौचिक। सौचिक मतलब होता है दर्जी और सौचिका सूची का मतलब होती है सुई। ठीक, ये शब्द आप जरूर याद कर लीजिए क्योंकि इनमें से एग्जाम में एक दो आपको जरूर पूछे जाते हैं। पिक्चर देके पूछ लिया जाता है कि इसको संस्कृत में क्या कहेंगे। तो सूचिका अर्थात सुई, पिपीलिका बोलते हैं चींटी को, कुंजिका चाबी, द्विचक्रिका कहा जाता है साइकिल को। ये बहुत ही कॉमन है, कई बार एग्जाम में आ भी चुका है। द्विचक्रिका आपकी साइकिल। उत्पीड़िका, उत्पीड़िका मेज को कहते हैं, मक्षिका मक्खी, अग्निपेटिका माचिस, मापिका स्केल और वीणा जो यंत्र है आपका बजाने के लिए वीणा। अब आते हैं ये टॉपिक मैं आपको फर्स्ट चैप्टर के उसमें बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ कि कैसे आपको वर्ण संयोजन और वर्ण वियोजन, वर्ण विच्छेद करना है। उम्मीद है वहाँ से आपको समझ में आ गया होगा। और ये क्वेश्चन अब हमेशा आपके लिए आसान होने वाला है। जैसे क प्लस उ, आप सभी जानते हैं कि हमारे जितने भी वर्ण हैं, स्वर और व्यंजन में जो व्यंजन है आपके वर्णों में, अक्षरों में, अगर हम क की बात करते हैं तो हर किसी को पूरा होने के लिए एक स्वर की ज़रूरत होती है। क कैसे बना? क आधा क था, इसमें अ मिला तब ये क बना। आप जब क बोलते हैं तो अ की आवाज़ आती है ना लास्ट में, तो ऐसे ये बनते हैं आपके क प्लस उ यानी कि कु, र प्लस उ, र पे छोटे उ की मात्रा रु और त अह, तो ये हो गया कुरुतः। ठीक, आगे आपको दिया हुआ है उ, उ तो उ ही रहेगा क्योंकि स्वर पूरे होते हैं अपने आप में, व्यंजनों को सिर्फ जरूरत होती है। द, द आधा है और आधा ही आप देखिए यहाँ पर रहा क्योंकि आ इसमें नहीं लगा है आगे, तो द को आप आधा ही लिखेंगे।
द आधा, य आ तो या हो जाएगा ये उद्या, न ए तो ना पे ए की मात्रा हो जाएगी उद्याने। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और आधा द और या आप जानते हैं ऐसे भी लिखा जाता है उद्याने। ये दोनों ही सही माने जाएंगे, आप जैसे भी लिखेंगे। ठीक, अगले प्रश्न पर आते हैं, ये लिखा जाएगा उद्याने। नेक्स्ट है स आधा, आधा ही रहा क्योंकि आगे अ नहीं लगा है तो स आप आधा लिखेंगे और आधा स आप जानते हैं ऐसे लिखते हैं हम, आधा स। थ प्लस आ, ये था हो गया, ल ई यानी कि ल पे छोटी ई की मात्रा और क आ का स्थालिका, स्थालिका थाली को कहा जाता है। घ प्लस आ पूरा घ बन गया, ट प्लस ई ट पे छोटी की मात्रा आ गई, क प्लस आ का घटिका अर्थात घड़ी। आधा सा आधा ही रहा क्योंकि आगे त आ गया, आधा त आधा ही रहा, र ई यानी कि र पे छोटी ई की मात्रा, अब र पे छोटी ई की मात्रा कैसे देंगे, सा के आगे से, ओके। ल ई ल पे छोटी की मात्रा, अंग प्लस ग और अह। अब देखिए ये शब्द, ये शब्द बहुत अलग है, अंग आधा, ग और अह। ये पढ़, अब इसको पढ़ के देखिए एक बार, ये पढ़ा जाएगा स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग, लेकिन हम ऐसे नहीं लिखते हैं, इसको आप कैसे लिखेंगे, इसको आप लिखेंगे आधा स और आधा त और र, ये मिलके एक सेकेंड त्र बनाएंगे आपका, आधा स ऐसा ही रहेगा, त और र इन दोनों को मिलके त्र बनता है आपका पूरा, और बड़ी की मात्रा आएगी त्र पे, स्त्री लिंग, लिंग गह। ठीक, ये शब्द इंपॉर्टेंट है, देखिए कैसे बना, ये थोड़ा सा अलग भी है। नेक्स्ट है म प्लस आ मा, प पे छोटी की मात्रा पी, क आ मा पी का, ओके। आगे है, अब आपको वर्ण विच्छेद करने हैं कोकिले में क ओ, क पे छोटी की मात्रा तो क और ईल और ल और ए कोकिले। चटके कैसे बनेगा, च कैसे बना होगा, आधा च प्लस अ, च ट कैसे बना होगा, आधा ट और अ, चट और क आधा और ए की मात्रा, ठीक, चटके। धावी का आधा ध रहा होगा, आधा ध आ धा हुआ, फिर आधा व रहा होगा, उस पर छोटी ई की मात्रा तो ई आ गया यहाँ पर, वी और क और आहा, आ और फिर विसर्ग, धा वी कहा। कुंजिका क आधा, उसके ऊपर उ की छोटे उ की मात्रा कु, अण आधा कुण न, च आधा और उसके ऊपर ई की मात्रा, है ना? च के ऊपर ई की मात्रा है, ये आधा ही है आपका, प्लस क आधा और आ की मात्रा, का, कुंजिका। खटवा, ख आधा और अ पूरा ख बना, ट आधा ही है तो ट आधा ही रहने दीजिए, अ नहीं लिखेंगे। व आधा और आ की मात्रा, खटवा। छुरी का छ आधा, उसके ऊपर छोटे उ की मात्रा, छु र, उसके ऊपर छोटे ई की मात्रा और क आधा उसके ऊपर आ की मात्रा, छुरी का। तो इस तरीके से आप वर्ण विच्छेद करते हैं। वर्ण विच्छेद, वर्ण संयोजन बहुत आसान है, समझ में अगर आ गया तो आप कोई भी वर्ण आपको दिया जाएगा उसको आप विच्छेद कर सकते हैं या संयोजित कर सकते हैं। आगे आते हैं चित्र दृष्टवा संस्कृत पदम लिखा। चित्रों को देखकर इनके संस्कृत पद लिखे, इनको क्या कहेंगे? मेज। मेज को कहा जाता है उत्पीड़िका। ये एग्जाम में आया भी हुआ है लास्ट ईयर, मैंने आपको पिछले साल का पेपर दिखाया था, उत्पीड़िका। नेक्स्ट है बक्सा। बक्से को कहा जाता है पेटिका। नाव को कहा जाता है नौका। चिड़िया को चटका। वृद्धा, सभी आप ही खत्म हो रहे हैं। ये है आपकी मापिका, ठीक, तो इनको आप जरूर याद कर लीजिए। नौका, मापिका, वृद्धा, पेटिका, चटका, उत्पीठिका, ठीक। नेक्स्ट, वचनानुसार रिक्त स्थानानि पूरियत। वचन के अनुसार रिक्त स्थानों की पूरियत पूर्ति करिए। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। लता लते लता, गीता गीते गीतः, आकारांत पुल्लिंग सभी ऐसे चलते हैं। ये रहा होगा पेटिका, पेटिके पेटिकः, ठीक, आ ए अहा ये होता है इसमें। नेक्स्ट है खटवा है लास्ट में, तो पहले में सिर्फ खटवा रहा होगा, खटवे खटवाहा, स ते ता, ये थोड़ा सा अलग है। आ, सा मतलब वह और वह के रूप ऐसे चलते हैं, सा ते ता, ठीक। रोटी के रोटी का रहा होगा, रोटी का रोटी के रोटी कहा, ठीक। एक है तो एक रोटी, दो रोटी, बहुत सारी रोटियां। आगे आते हैं कोष्ठक के अनुसार आपको इनको भरना है। जैसे यहाँ पर बालिका पढ़ती, एक बालिका पढ़ती है, ये है आपका शब्द और ये है आपकी क्रिया। बालिका क्या कर रही है? पढ़ रही है। क्रिया के रूप अगर आपको याद हो तो क्रिया हमारी चलती है ती तह अंति। जो भी क्रिया है अगर उसमें खाली ती लगा दे आप, पढ़ती, लिखती, खेलती, तो मतलब एक है। अगर आप उसमें तह लगा दे, पढ़ते है, खेलते है, लिखते है, तो मतलब दो है, दो लड़कियां पढ़ रही है, खेल रही है, लिख रही हैं। और अंति लगा दे, पठंती, लिखंती, चलंती, तो मतलब कि वो बहुत सारे के लिए होता है। तो यहाँ से आप क्रिया को देख के भी पता लगा सकते हैं कि कितने वचन की बात हो रही है। जैसे यहाँ पर लिखा गया पठती, ती लगा है, ती तह अंति, मतलब एक वचन है, एक वचन में बालिका को बालिका कहा जाएगा, ये एक वचन है, ये बहुवचन है बालिका का। आगे आइए देखिए लिखा हुआ है चरत है, ती तह, अंति। ओके, ये है आपके धातु रूप और नॉर्मल इसमें चलता है आ, अगर आकारांत होगा ए और आहा, ये चलते हैं आपके शब्द रूप में। ये क्योंकि द्विवचन है तो इसमें द्विवचन ही आएगा। अजा मतलब बकरी तो बकरी का द्विवचन क्या होगा? ए तो अह, तह के साथ ए आएगा मतलब यहाँ पर अजय आएगा, ठीक? संति संति मतलब है, अंति आ गया मतलब बहुवचन है तो बहुवचन में द्विचक्री कहा, ये होगा आपका, द्विचक्री के द्विवचन है, ये बहुवचन है, तो आप लिखेंगे द्विचक्री कहा। ओके, नेक्स्ट, चलती, ती मतलब एक वचन, तो एक वचन में नौका आएगा, नौके मतलब दो नौका हो गई वो। अस्ति, ती आ गया मतलब एक वचन आएगा, सूचिका। नेक्स्ट है उत्पतंती, उड़ती है, तो अंति आ गया मतलब बहुवचन है, तो यहाँ पे बहुवचन ही आएगा। मक्षिका का बहुवचन, मक्षिके दो, मक्षिका मतलब बहुत सारी, तो यहाँ पर मक्षिका आएगा आपका। ओके, ये सही आंसर है इसके। सबसे पहले है आपका अजय चरत, जो बक, दो बकरियां चरती है, द्विचक्री का संति, ये मतलब सा, साइकिल है, बहुत सारी साइकिलें हैं, मतलब नौका चलती, नौका चलती है। सूचिका अस्ति, घड़ी है। मक्षिका उत्पतंती, मक्षिका मक्खी, जो मक्खियाँ, बहुत सारी मक्खियाँ उड़ती हैं। ओके, तो आप शब्द को देखकर आपको धातु रूप पता होने चाहिए या फिर धातु रूप को देख के आपको शब्द रूप पता होने चाहिए, ठीक। चलिए आगे आते हैं। अब इसमें आपको स ते तहा इति एभ्य उचितम सर्वनाम पदम चित्वा रिक्स्थानानि पूर्यति, इन्हीं में से एक उचित सर्वनाम पद को चित्वा मतलब चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। सा आप जानते हैं एक वचन है, ते द्विवचन है, ता बहुवचन है। अब इनमें आप एक वचन, द्विवचन, बहुवचन पहचान लीजिए, दोनों तरीके से आप पहचान सकते हैं। आप शब्द को देख के भी पहचान सकते हैं, जैसे लता, मतलब एक ही बात हो रही है क्योंकि शब्द रूप आकारांत में आ, ए, आहा ऐसे चलते हैं। आहा नॉट तहा, जरूरी नहीं है ता पे खत्म हो, ठीक। धातु रूप को देख के भी आप पहचान सकते हैं। धातु रूप तो हमेशा ती तय अंति ऐसे चलते हैं, ती तह अंति। तो यहाँ पर देखिए ती लिखा हुआ है मतलब ये एक वचन है, या फिर यहाँ से भी आप देख लीजिए लता लिखा हुआ है एक वचन है, एक वचन है तो सा आएगा, सा अस्ति। महिला धावंती, महिला मतलब बहुवचन है, या फिर यहाँ से देख लीजिए अंति है तो ये बहुवचन है, बहुवचन है तो तहा आएगा, तहा धावंती, वे सब दौड़ती हैं। सुधा वदती, ती है, सुधा है, एक वचन है तो यहाँ पे आएगा सा। जवनिके दौलत है तो यहाँ पे क्या आएगा, जवनिके मतलब द्विवचन है, के पे खत्म हो रहा है, या फिर तह आप देख लीजिए ती तह अंति, द्विवचन है, द्विवचन है तो ते आएगा, ते दौलत है। पिपीलिका चलंती, पिपीलिका जो है वो चलती हैं तो अंति है और आहा है मतलब बहुवचन है, बहुवचन है तो स ते ता तहा यहाँ पर आएगा। चटके कूजत के या फिर तह, दोनों से हमें पता लग रहा है कि ये द्विवचन है, द्विवचन है तो ते आएगा, स ते तहा। ठीक, तो किसी भी आपको जितने भी सर संज्ञा अगर दी जाए उनकी जगह सर्वनाम लगाने हो तो सिर्फ और सिर्फ आपको वचन का ध्यान रखना है, उसके अकॉर्डिंग आप सा ते ता यूज़ करेंगे। यहाँ पे वचन आप दोनों तरीके से डिसाइड कर सकते हैं, आप क्रिया को भी देख सकते हैं या फिर आप शब्द को भी देख सकते हैं। ठीक, आगे आते हैं मंजूषा से देखिए आपको शब्दों की पूर्ति करनी है। सबसे पहले है शब्द देख लेते हैं। लेखिका बालक है सिंगा द्विचक्रिका पुष्पमाला। लेखिका लिखने वाली जो है बालक, शेर द्विचक्रिका मतलब साइकिल, पुष्पमाला फूलों की माला। संति, संति मतलब होता है है। अब संति तो किसी के साथ भी यूज हो सकता है, तो यहाँ से आपको देख के नहीं पता लग रहा कि किसमें आएगा, लेकिन कुछ चीज़ ऐसी है जो आपको पता लग जाएगी। मान लीजिए गर्जंती, गर्जंती आप पता है लेखिका बालक द्विचक्रिका पुष्पमाला तो गर, गरज नहीं सकते, दहाड़ नहीं सकते, इसमें सिंघा आएगा, तो यहाँ पर सिंघा लिख दीजिए आप, सिंघा। ठीक, ये फिक्स हो गया। चलती, चलेगा कौन इसमें से? द्विचक्रिका, द्विचक्रिका यानी कि साइकिल, क्योंकि द्विचक्रिका देख, साइकिल देख नहीं सकती, लिख नहीं सकती, वैसे द्विचक्रिका अस्थि हो सकता है, लेकिन चलंती में, चलती में ये ज़्यादा रहेगा। द्विचक्रिका वैसे भी एक वचन है और यहाँ पे भी एक ही वचन है, चलती। लिखती, लिखेगा कौन? लेखिका लिखेगी, तो लिखती। पुष्पमाला अब देख नहीं सकती तो पुष्पमाला संति में आएगा, यहाँ पे आएगा पुष्पमाला, पुष्पमाला, क्योंकि बहुवचन है, बहुत सारी पुष्पमाला है। पश्यति बालक है, बालक जो है वो देखता है। ठीक, ये आपके ब्लैंक्स फिल हो गए। आगे आते हैं ब्लैंक में, जो सबसे पहले आपको पता लग जाए कि हाँ इसमें ये आएगा उसको भर दीजिए, फिर एटलीस्ट आपको पता लगेगा ये तो कैंसिल हो गया, बाकी इनमें से कौन आएगा वो आप देख लेंगे। ठीक, आगे आते हैं, ये एग्जाम के लिए मैं बता रही हूँ किस तरीके से आपको देखना होता है। यहाँ पे है आपकी गायत है गाना, नृत्यंती नृत्यति नाचना, लिखंती लिखना, पश्यंती पश्य मतलब होता है देखना, विहरत है विहार करना घूमना। सौम्या, अब सौम्या गा भी सकती है, नाच भी सकती है, लिख भी सकती है, देख भी सकती है, विहार भी कर सकती है, तो यहाँ पर कुछ भी आ सकता है। लेकिन थोड़ा सा आप अगर इसमें ग्रामर की तरफ से देखें इस क्वेश्चन को, यहाँ पर सौम्या मतलब एक वचन में लिखा हुआ है, तो एक वचन में गाय तह, तह तो द्विवचन में आता है, ती तह अंति, है ना, ती एक वचन यानी कि ये एक वचन है, ये बहुवचन है, ये बहुवचन है, ये द्विवचन है। तो यहाँ से आप थोड़ा सा ऐसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़रूर यहाँ पर नृत्यति आएगा, क्योंकि ये एक वचन है और ये भी एक वचन है, जितने भी आपको ब्लैंक दिए हुए हैं सभी एक वचन में ही है। तो यहाँ पर आप नृत्यति लिखेंगे।
समझ में आया आपको? वचन देख के भी डिसाइड कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है शब्द देख के ही हमेशा आप देखें कि क्या है। चटके, चिड़िया, ये द्विवचन है, ये देखिए, क्योंकि के पे खत्म हो रहा है। स्त्रीलिंग में आ, ए और आहा, ठीक? चटका, चटके, चटकहा, तो द्विवचन कौन सा है यहाँ पर? गायत है द्विवचन है और विहरत है द्विवचन है। अब चिड़िया जो है वो गा भी सकती है, विहार भी कर सकती है, तो इसको अभी हम छोड़ देते हैं, बाकी भर लेते हैं। बालिके, ए पे खत्म होगा, द्विवचन है, यानी कि इसमें भी गायत और विहरत आ सकता है। तो अच्छा ये रहेगा, चटके में विहरते लिख दीजिए आप। जो चिड़िया है वो विहार करती है, घूम रही है, और बालिके, बालिका जो है वो गाय रही, गा रही है, गायत है। अगर आप उल्टा भी लिखेंगे, आप लिखेंगे बालिका विहार कर रही है, घूम रही है और चटके चिड़िया गा रही है, तो भी सही माना जाएगा, कोई ऐसा नहीं है कि गलत हो जाएगा आपका आंसर। बस आपको थोड़ा सा अप्रोप्रिएट देखना है कि कौन सा ज़्यादा सही रहेगा, ठीक। छात्रा और जना दोनों बहुवचन है, नृत्य सॉरी, और यहाँ पे बच्चे लिखंती और पश्यंती। अब छात्रा है, पढ़ने वाले बच्चे हैं, तो I think लिखंती ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो लिखते हैं, लिखते पढ़ते रहते हैं बच्चे, तो यहाँ पर लिखंती आप लिखेंगे, और जना लोग क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं, यहाँ पर पश्यंती लिखेंगे, ठीक। चलिए ये आपके ब्लैंक्स फिल हो गए, आगे आते हैं एंड that is all, आगे कुछ नहीं है, क्वेश्चन आंसर्स आपके फिनिश हुए। होपफुली कि कैसे आंसर्स करने हैं, थोड़ा सा कई बार जुगाड़ भी करना पड़ता है, कई बार देख लेते हैं हम कि किसके साथ कौन सा आएगा, कई बार विभक्ति से और वचन से देखते हैं कि कहाँ पर क्या आएगा। और स्त्रीलिंग आकारांत आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, एक वचन में क्या होता है, द्विवचन में क्या होता है, बहुवचन में क्या होता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, thank you so much for watching.